साथियो नमस्कार ग्लूबल ग्यान चैनल पे आपका स्वागत है साथियो कई लोगों का ऐसा भी कमेंट आया है और उन्होंने मुझे ब्यक्ति गत्रूप से भी बता है कि उन्हें इंग्लिश मिडियोम का चाहिए क्योंकि वो हिंदी जानते नहीं है जिसमें हमारे कई सारे म जो तमील परसंड है मल्यालम है मल्याली है और तीलगू है तो उनके लिए हिंदी ज्यादा बेनिफीशल नहीं हो रहा है फिर भी हमारी कोशिश होगी कि मैं हिंदी में भी करवाओं और इंग्लिश में भी करवाओं और तो आईए कुषिन क्योंड चलते हैं और यह मैंसर क्या हो जाएगा ताउसें वन हडेड़न फाइवे में साथियो जैसा कि आपको पता होगा कि इसमें कह रहा है कि मैक्सिमुम स्टेंडर्ड बफर हाइट एब रेल लेवेल टू सेंटर अफ बफर कहने का ताथ पड़ यह है कि रेल से बफर की जो हाइट है वो कितनी ह होती है तो 1105 या 1105 या 1105 या 1105 क्योंकि देखें रेल कहने का मतलब पटरी आप सीधी शब्दों में कहिए तो पटरी यानी रेल या ट्रैक कहिए कह लीजिए उसको तो ट्रैक से जो वो बफर होती है तो उसकी हाइट कितना हो गया तो एक हजार एक सो पाँच ताउसें उन 1030 mm होता है तो साथियो जैसा कि मैंने फर्स्ट कुश्चन में बता है कि मैक्सिमम रेल से बफर क्यों चाहिए कितनी होगी तो 1105 लेकिन मिनीमम कुश्च नमबर 2 में कि बोल रहे हैं मिनीमम परमिसिबल बफर हाइट होना चाहिए 1030 mm तो आईए कुश्च नमबर 3 की और चल चाहिए जो जो हमारे मेतर जिन को यह क्या बोल रहे हिंदी इंग्लिश हिंदी समझ में नहीं आ रहे है वह स्क्रीन साट ले सकते हैं स्क्रीन साट ले करके और वह इसका ध्यान करें कि और चलते हैं मिनिममम परमिसिबल बफर प्रोजेक्शन की बात कर रहा है तो मिनिममम परमिसिबल कितना है बफर प्रोजेक्शन 584 mm पांच्व चौरासी mm आये question number 5 की ओर चलते हैं और question number 5 है the diameter of buffer plugger face of ICF coaches is 457 mm यानि 457 mm आये question number 6 की ओर चलते हैं और question number 6 है in ICF coach draw bar and head stock what should be the maximum buffer projection in mm तो इसका हो जाएगा 92 mm यानि 92 mm आये question number 7 की ओर चलते हैं और question number 7 है what is the distance between two buffer at one end तो इसका 1956 mm यानि 1956 कह लीजिए 1956 mm हो जाएगा इसका answer आये question number 8 की ओर चलते हैं और question number 8 है what is the maximum buffer plugger struck in mm तो 127 mm 127 mm इसका answer हो जाएगा आये question number 9 की ओर चलते हैं और question number 9 है how the weight of the body is transferred on trolley in ICF कुछ तो side bearer इसका answer क्या हो जाएगा side bearer तो साथियो जो weight होता है न ICF trolley का तो उसका side bearer पर होता है ना की चक्का पर होता है ना की wheel पर होता है आये next question की ओर चलते हैं और question number 10 है what should be the minimum buffer height after poh तो इसका answer हो जाएगा 1090 mm यानि 1090 mm आये question number 11 की ओर चलते हैं और question number 11 है the ICF buffer plug plug is made of cast steel ये cases की बनी होती है तो cast steel की बनी होती है आये question number 12 की ओर चलते हैं और question number 12 है in loaded condition the minimum permissible height of buffer in ICF coach is 1030 mm 1030 mm इसका answer हो जाएगा साथियो ये सारा का सारा question ये question bank है practice set नहीं है कहीं न कहीं ये पूछा जा चुका है तो इस लिहाँ से ये काफी ज्यादा important हो जाता है तो आये question number 13 की ओर चलते है what is the buffer stock in ICF coach the 127 mm इसका answer हो जाएगा आये question number 14 की ओर चलते है और question number 14 है the new thickness of a draft fed in ICF coach is 32 mm आये question number 15 की ओर चलते है और question number 15 है the condemning thickness of a draft fed in ICF coach तो ये हो जाता है 30 mm इसमें हो जाता है 30 mm यानि 30 mm इसका answer होगा आये question number 16 की ओर चलते है और question number 16 है what is the slot of draft key in drawbar hook in ICF coach तो 38 mm आये question number 17 की ओर चलते है और question number 17 है what is the new thickness of draft key in ICF coaches जिसमें 36 mm आये question number 18 की ओर चलते है और question number 18 है question number 18 the draw and buffering no the draw and buffering force transmission in coach is center power word इसका answer A हो जाएगा आये question number 19 है जो मेरे friend जिनको ये समझ में नहीं आ रहा है हिंदी कुछ कुछ बाते वो इसके screenshot ले सकते हैं और खुद से practice कर सकते हैं आये question number 19 है name the distance between axle box top and axle box crown voltage clearance A एक हमारे मेत्र काफी ज्यादा active है उनका राम क्या है संकर जी है रभी संकर जी काफी ज्यादा active है और काफी ज्यादा मेहनत कर रहे मेरे ख्याल से और करना भी चाहिए पड़ते एक student को करना चाहिए आये question number 20 क्यों चलते हैं question number 20 है write the difference of load between IRS coach and ICF coaches 26 to 32 percent क्योंकि जो काफी मेहनत करेंगे उनका ही selection होगा इतना बात तो हमेशा note करके चलना चाहिए आये question number 21 क्यों चलते हैं hauling capacity of HD type CBC is 9000 टन इसका हो जाएगा 9000 टन आये question number 22 क्यों चलते है question number 22 है what is ARC radius of buffer fish तो ये हो जाएगा 1905 यानि 1905 mm इसका answer हो जाएगा आये question number 23 क्यों चलते हैं question number 23 है in production unit in tear condition the minimum permissible buffer height above rail line to center of buffer is 1095 mm आये question number 24 क्यों चलते हैं और question number 24 है in workshop in tear condition the minimum permissible buffer height above rail line to center of buffer is 1090 mm question number 25 है what thickness of hard packing ring used for 889 to 864 mm average tray diameter of the two wheel sets of bogey in adjustment of buffer height तो इसका हो जाएगा 30 mm यानि 13 mm इसका answer हो जाएगा question number 26 है what thickness of hard packing ring used for 863 to 840 mm average tray diameter of two wheel sets of bogey in adjustment of buffer height तो ये हो जाएगा 26 mm 26 mm हो जाएगा question number 27 है thickness of hard packing ring used for 839 to 820 mm average tray diameter of two wheel sets of bogey in adjustment of buffer height 38 mm इसका answer क्या हो जाएगा 38 mm आई question number 28 क्यों चलते हैं और question number 28 है thickness of hard packing ring used for 19 mm average tray diameter of two wheel sets of bogey in adjustment of buffer height is 48 mm आईए question number 19 क्यों चलते हैं और question number 19 है enhanced enhanced proof load of drug gear and extractive coupling is 75 ton इसका answer क्या हो जाएगा 75 ton आईए question number 30 क्यों चलते हैं और question number 30 है enhanced breaking load of drug gear and screw coupling is 130 ton आईए question number 31 क्यों चलते हैं और question number 31 है what is bear limit of draw hook of root of near point of contact with bent link तो इसका हो जाएगा 38 में आईए question number 32 क्यों चलते हैं और question number 32 है wear limit of draw hook pin hole is 3 mm इसका answer हो जेगा 3 mm आईए question number 33 क्यों चलते हैं और question number 33 है wear limit of draw hook button bottom side of sank is 15 mm आईए question number 34 क्यों चलते हैं और question number 34 है तो question number 34 है wear limit of 45 mm die hole draw hook is 3 mm इसका answer हो जेगा 3 mm question number 35 को देखिए question number 35 है nominal diameter of drug year pin is 31 mm question number 36 है wear limit of draw gear pin is 1 mm question number 37 है wear limit of draw hook bearing piece is 6 mm question number 38 है nominal diameter of draw hook locating pin is 25 mm 39 को देखिए the projection of the soldier on the draw hook from the head stock is within 92 to 120 mm आईए question number 40 क्यों चलते हैं question number 40 है enhance capacity of buffer specification number IRS M 10 are fitted in all busy maintenance coaches 1030 kg M question number 41 को देखिए और question number 41 है nominal thickness of buffer casting body valleys 11.50 mm question number 42 को देखिए what is beer what is beer limit of buffer casting body wall तो इस concern 5.50 mm हो चाएगा साथियो आपको और किसी इस पे वीडियो चाहिए जरूर बताए यह तो miscellaneous type of questions है जो अलरड़ी previous year में पूछा जा चुका है तो इसलिए हाँ से यह question काफी जादे इंपोर्टेंट है thank you so much बहुत बहुत धनिवाद नमस्कार